Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. तो इस वीडियो में बात करेंगे all Nobel prize winners 2021, 2021 के जितने सभी Nobel prize विनर्स हैं उसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस किए जाएंगे। तो आज ही छठा कैटेगरी जो economics अर्थशास्त्र में दिया गया उन सब के बारे में इस वीडियो में है। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि बहुत कुछ सारे स्टैटिक फैक्ट्स आगे बताए जाएंगे और मैं बीच-बीच में आपसे कोई ना कोई सवाल ज़रूर पूछूंगा वीडियो के बीच में। तो let's start the video. Nobel prize winners of 2021। तो 2021 के Nobel prize विजेताओं के बारे में इसमें है। तो सबसे पहले बात करते हैं Nobel prize किन छः कैटेगरी में दिया जाता है दुनिया भर में। Sir Alfred Nobel, तो जिनके नाम पे, जिनके विल पे ये दिया जाता है, 1895 में ये डिसाइड किया गया था और 1901 से दिया जा रहा है नोबेल पुरस्कार। तो छः कैटेगरी में दिया जाता है, physics, chemistry, literature, medicine, economics और पीस, जिसमें से जो 5 पुरस्कार है वो स्वीडन देती है और एक पुरस्कार नॉर्वे देती है। जो पीस nobel peace prize वो नॉर्वे के द्वारा दिया जाता है और जो 5 अवार्ड से 5 Nobel prize है वो स्वीडन के द्वारा दिया जाता है। तो पहला सवाल मैं आपसे पूछता हूँ, स्वीडन और नॉर्वे की कैपिटल और करेंसी क्या है? तो please write in comment box the capital and currency of Sweden and Norway. तो क्रोनोलॉजिकली डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जो सबसे पहले दिया जाता है, Physiology और Medicine. तो Physiology Medicine में दिया गया दो को जो ये पुरस्कार शेयर करेंगे। तो Nobel prize का जो सबसे पहले बात करते हैं, जो पुरस्कार का अमाउंट रहता है वो जनरली रहता है आपको 1.14 मिलियन डॉलर। अगर डॉलर में बात करें तो इंडियन रुपी में ये 7.5 से 8 करोड़ एज एन इंडिविजुअल ये रहता है ऑन एन एवरेज, ये घटता बढ़ता है। तो इस अवार्ड को जो Physiology Medicine है चिकित्सा में, ये दो लोगों को दिया गया है जो है न्यूयॉर्क, दोनों यूएस बेस्ड है, जिनमें से एक लेबानॉन बॉर्न है जिनका नाम है आर्डेम पाटापोटियन और दूसरे हैं डेविड जूलियस। दोनों को दिया गया for the discoveries of receptors for temperature and touch. तो ह्यूमन बिहेवियर किसी temperature पे और touch पे जो, जो परसेप्शन है वो कैसे बिहेव करता है, जो रिसेप्टरी सेल्स हैं और जो ह्यूमन का बिहेवियर है किसी temperature पे और किसी touch पे वो किस तरीके से रिएक्ट करता है, तो उस पर इन्होंने रिसर्च और जो स्टडी किया उस पर इन्हें Nobel prize दिया गया। तो temperature और हीट पे, जैसे कि बॉडी temperature, किसी तरह का इन्फ्लेमेटरी पेन होता है, न्यूरोपैथिक पेन होता है, उस पर temperature पे कैसे सेंस ऑर्गन और रिसेप्टर काम करता है, जिसका नाम है एक टी आर पी वी वन। और दूसरा जो है जो touch परसेप्शन होता है, जैसे कि किसी तरह का दर्द हो गया, फिर touch जो हम किसी को टच करते हैं या फिर कुछ ऑब्जर्व करते हैं, उस पर कैसे काम करता है रिसेप्टर, जिसका नाम है P I E Z O one और ओ टू। तो touch परसेप्शन पे और temperature हीट पेन पे बॉडी रिसेप्टर्स कैसे काम करते हैं, बॉडी कैसे रिएक्ट करता है, हमारा परसेप्शन फील जो सेंस, सेंस ऑर्गन्स है वो कैसे ब्रेन को सिग्नल भेजता है, उस पर इन्होंने खोज किया। तो इन दोनों को Nobel prize दिया गया इन Physiology Medicine में।
अगला बात करते हैं Physics भौतिकी में। तो ये दिया गया तीन लोगों को, जिसमें से जो 50 परसेंट है, जो हाफ अवार्ड है वो शेयर किया जाएगा ग्योर्जी पारसी के द्वारा, और जो वन हाफ है, वन फोर्थ वन फोर्थ वो शेयर किया जाएगा सिकुरो मानाबे और क्लॉस हैसलमैन। तो सिकुरो मानाबे जो कि जापान बॉर्न है, फिर ये यूएसए के एज ए मतलब अभी जो कहलाएंगे यूएसए के ही कहलाएंगे, वहीं इन्होंने सब कुछ अपनी पढ़ाई रिसर्च ये की। तो Nobel prize Physics का दिया गया सिको सिकोरो मानाबे और क्लॉस हैजलमैन को, जो कि जर्मनी के हैं और एक है यूएसए के बट जापान बॉर्न है। उन्होंने क्या दर्शाया, physical modelling of earth climate और वेरिएबिलिटी और रिलायबिलिटी प्रेडिक्टिंग ग्लोबल वार्मिंग। तो धरती पे ग्लोबल वार्मिंग कैसे अफेक्ट डाल रहा है, उसका क्या कोरिलेशन है। तो इन्होंने जो एक्सपेरिमेंट जारी किया था वो ट्रोपोस्फेयर में ही ये किया था कि कैसे कार्बन डाइऑक्साइड अफेक्ट करता है और बाकी की गैसेस अफेक्ट नहीं करते हैं। तो उस चीज़ पे इन्होंने दर्शाया था, जो इन्होंने स्टडी किया था कि जो क्लाइमेट और ग्लोबल वार्मिंग का जो रिलेशन है और कार्बन डाइऑक्साइड कितना उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, उस पर इन, इन दोनों को दिया गया। और जो वन हाफ है वो दिया गया गियोर्जियो पारिसी को, जो कि इटली के हैं। उन्होंने ये डिस्कवर किया कि जो, जो फिजिकल सिस्टम, जो किसी मटेरियल में कॉम्प्लेक्स सिस्टम, ठीक है, तो कॉम्प्लेक्स सिस्टम के लिए जो भी कैसे मटेरियल्स में एटॉमिक और आयनिक बिहेवियर होता है उसको इन्होंने दर्शाया गियोर्जियो पारिसी ने। तो उसके लिए इन्हें दिया गया ये अवार्ड। तो कैसे एटॉमिक आयनिक बिहेवियर मटेरियल्स में होता है कॉम्प्लेक्स सिस्टम में, तो उस चीज़ के लिए गियोर्जियो पारिसी को दिया गया Physics में इन दोनों, और बाकी हाफ सिकोरो मानाबे और क्लॉस हैजलमैन को दिया गया। फिर बात करते हैं Chemistry में। तो Chemistry में दो लोगों को दिया गया, बेंजामिन लिस्ट जो कि जर्मनी के हैं और डेविड मैकमिलन जो कि यूएसए के हैं। इन दोनों ने डिस्कस किया ऑर्गेनो कैटलिस्ट। तो किस तरह कैटलिस्ट जैसे किसी केमिकल रिएक्टेंट, केमिकल रिएक्शन को कैसे प्रोसीड कराता है कैटलिस्ट रिएक्टेंट के साथ मिलकर, तो उस चीज़ में ये जो मॉलिक्यूल्स जो फॉर्मेशन होता है अलग अलग आर्ट से किस तरीके से मॉलिक्यूल बनता है, कैटलिस्ट का क्या उसमें रोल रहता है, किस तरह ऑर्गेनो कैटलिस्ट अपने तरीके से काम करेगा, उस पर इन्होंने स्टडी और रिसर्च किया। इन दोनों को दिया गया Chemistry में Nobel prize for the development of a precise new tool for molecular construction organo catalysis. और ये चीज़ जो फार्मा ड्रग्स इंडस्ट्री को काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि कैटलिस्ट से काफ़ी कुछ केमिकल वेस्ट जनरेट होता था अभी तक और आता होता है, तो उस चीज़ को ये कम करेगा ऑर्गेनो कैटलिसिस। और कैटलिस्ट क्या हेल्प करता है, केमिकल रिएक्शन को प्रोसीड कराता है और फास्ट कराता है, हेल्प करता है रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में बदलने में। तो उस चीज़ के लिए indigenous tool for building molecule उसके लिए दिया गया इन दोनों को Chemistry में। फिर बात करते हैं Literature, साहित्य के क्षेत्र में। साहित्य के क्षेत्र में दिया गया abdulrazak gurnah को। तो abdulrazak gurnah जो कि तंजानिया में बॉर्न हुए, फिर ये शरणार्थी हो गए यूके में जाके। तो end of end of 1960 he arrived in England as a refugee and he is the fifth African to win the Nobel Literature Prize. और फॉर्मर प्रोफेसर रह चुके हैं इंग्लिश के यूनिवर्सिटी ऑफ केंट ब्रिटेन में।
तो इन्होंने दर्शाया for his uncompromising and compassionate penetration of the effect of colonialism and the fate of refugees in the gulf between cultures and continents, यानी कि उपनिवेशवाद के प्रभाव का जो असर रहा शरणार्थियों पे और जो अलग-अलग जगह शरणार्थी गए और वहाँ द्वीप और देश और संस्कृति का क्या असर रहा शरणार्थियों पे, उसकी स्थिति को इन्होंने दर्शाया अपने Literature, अ, बुक्स के द्वारा काफ़ी लंबे समय तक। तो इसके लिए इन्हें दिया गया Nobel prize in literature abdulrazak gurnah। और ये बुकर प्राइज़ के लिए भी नॉमिनेट हुए हैं। ये सारे उनके क्रिएशंस हैं जो आप ये देख रहे हैं इन्फोग्राफिक्स में, gravel hut, afterlives, the last gift, desertion by the sea, Dottie और मेमोरी ऑफ डिपार्चर, ये सारे उनके क्रिएशंस नॉवेल्स हैं of abdulrazak gurnah, Nobel prize in literature. फिर बात करते हैं पीस प्राइज़। इन सभी प्राइजेस, अ, Nobel prize के अलग-अलग सेपरेट इंडिविजुअल वीडियोस भी हैं, वो भी आप देख सकते हैं, उसमें ज़्यादा डिटेल में बताया गया। शांति पुरस्कार इस साल दिया गया दो जर्नलिस्ट को, जो जिनका नाम है मारिया रेसा और दिमित्री मुरातोव। तो मारिया रेसा जो कि फिलीपींस अमेरिकन जर्नलिस्ट है और दिमित्री मुरातोव जो कि रशियन है। किस चीज़ के लिए? To safeguard freedom of expression, तो फ्रीडम ऑफ अभिव्यक्ति की आज़ादी और हर तरह के सोशल और पॉलिटिकल इशू को रेज करने के लिए इन, इन दोनों को दिया गया, मारिया रेसा और दिमित्री मुरातोव। देखिए किसी भी एग्जाम में आपसे डायरेक्ट नेम नहीं पूछे जाएँगे, लेकिन अब थोड़ा डिटेल कोरिलेट करके आपको याद रखना पड़ेगा। तो मारिया एंजेला रेसा जो है ये कि ये एक फिलिपिनो अमेरिकन जर्नलिस्ट है और ये एक जो न्यूज़ वेबसाइट है जिनका नाम है, जो न्यूज़ है न्यूज़पेपर रैपलर की सीईओ हैं। First independent Filipino Nobel laureate भी रह चुकी हैं, फिलीपींस की पहली और मतलब पहली Nobel prize जिन्हें दिया गया है। और दूसरा जो बात करते हैं दिमित्री मुरातोव जो कि रशियन जर्नलिस्ट है और ये एडिटर इन चीफ रह चुके हैं, जिनका नाम, जो न्यूज़पेपर का नाम है नोवाया गैजेटा। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिए, पीस प्राइज़ से काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मुरातोव जो है वो न्यूज़पेपर के एडिटर रह चुके हैं काफ़ी 22 साल तक, नोवाया गैजेटा जिसका नाम है। तो इन दोनों को दिया गया nobel peace prize इस साल का। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ कि मदर टेरेसा को Nobel prize किस साल दिया गया था? मदर टेरेसा को शांति पुरस्कार दिया गया था, तो उन्हें किस साल Nobel prize दिया गया था? और दूसरा सवाल है, किस संस्था को सबसे ज़्यादा बार नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया, nobel peace prize? तो ये दो सवाल है, मदर टेरेसा को किस साल Nobel prize दिया गया और दूसरा किस संस्था को सबसे ज़्यादा बार nobel peace prize दिया गया। अब बात करते हैं economics, अर्थशास्त्र, जो आज ही दिया गया। तो बीच में दो दिन का गैप था, सैटरडे और संडे, तो Nobel prize फिर आज दिया गया। हर बार ये यही चीज़ होता है, सबसे लास्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर जो है economics में ही दिया जाता है। तो तीन लोगों को दिया गया, डेविड कार्ड जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के हैं, जोशुआ डी एंग्रिस्ट और तीसरे हैं ग्वाइडो डब्ल्यू इम्बेंस। तो दो लोगों को जॉइंटली दिया गया, जो है जोश डेविड कार्ड को दिया गया for his empirical contribution to labour economics. तो श्रम अर्थशास्त्र के लिए डेविड कार्ड को दिया गया और जो बाकी दो हैं जोशुआ एंग्रिस्ट और गाइडो वी एम्बेस, उन्हें दिया गया methodological contribution to the analysis of cause relationship, causal तो कॉज एंड इफेक्ट, ठीक है। तो इकोनॉमी में जैसे बाकी चीज़ों का सोशल, सोशल एक्टिविटी या फिर एजुकेशन का कॉज एंड इफेक्ट, समाज में कॉज एंड इफेक्ट कैसे काम करता है उस चीज़ को इन्होंने दर्शाया है, उसका क्या इफेक्ट रहता है इकोनॉमिक में उस चीज़ को इन्होंने दर्शाया है। तो कॉज एंड इफेक्ट पे दिया गया जोशुआ एंग्रिस्ट और गाइडो इम्बेंस को, और डेविड कार्ड को दिया गया लेबर economics के लिए। अब देखते हैं कंटिनेंट वाइज जो सबसे ज़्यादा डोमिनेट रहा वो है यूरोप बावन प्रतिशत, नॉर्थ अमेरिका बत्तीस प्रतिशत, साउथ अमेरिका एक परसेंट बहुत ही कम है, एशिया सात प्रतिशत अब तक का ये रिपोर्ट है 2020 तक के एंड का, अफ्रीका तीन प्रतिशत, ओशियाना जो कि ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड ये सब आते हैं सिर्फ दो प्रतिशत। तो सबसे ज़्यादा जो डोमिनेट है Nobel prize में ये आप देख सकते हैं यूरोप और नॉर्थ अमेरिका का ही ज़्यादा दबदबा है। देश की बात करें तो अभी तक 2020 तक का ये रिकॉर्ड है, इसमें आप ऐड कर सकते हैं इस साल के जो भी नोबेल लॉरेट्स हैं। तो यूएसए सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन कंट्रीब्यूशन है 260, यूके उसके बाद सेकेंड रैंक पे Germany, France, Sweden, Japan, Canada, Netherland दोनों अठारह, इटली, रशिया सत्रह, स्विट्ज़रलैंड, ऑस्ट्रिया। तो ये टॉप टेन रैंकिंग आप देख सकते हैं। जो सबसे ज़्यादा डोमिनेंट है वो है यूएसए 260 Nobel prize के साथ। अब ये देखिए अभी तक 2020 तक के जो Nobel prize है इसमें टोटल 603 प्राइज़ दिए जा चुके हैं, जिसमें से और जो नंबरिंग है वो 962 लॉरेट्स है। नौ सौ बासठ लॉरेट्स को टोटल 603 प्राइज़ दिए जा चुके हैं। इस बार आप ऐड कर सकते हैं जो बाकी के प्राइज़ हैं। तो 112 Chemistry, 114 Physics, 111 Medicine, 113 Literature, 101 Peace और 52 इकोनॉमिक साइंस। तो ये कैटेगरी पाई चार्ट पे आप देख सकते हैं, सारा सब डिवाइडेड है, अलग अलग कैटेगरी के कितने प्राइस अभी तक दिए जा चुके हैं, टोटल 603। बात करें जो इंडियन है और इंडियन ओरिजिन के हैं उनमें से कौन कौन है। 1913 में सबसे पहले दिया गया था रविन्द्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के लिए, 1930 में सीवी रमन को दिया गया था रमन इफेक्ट के लिए। ये सारे आप देख सकते हैं, आपको याद ही होंगे बहुत सारे इंडियंस के बारे में। उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया हरगोविंद खुराना, उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन में दिया गया मदर टेरेसा। देखिए अभी मैंने आपसे एक सवाल पूछा था 1979, तो मदर टेरेसा को दिया गया। 1983 में सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को दिया गया। उन्नीस सौ अंठानवे में वेलफेयर economics के लिए अमर्त्य सेन को दिया गया। 2009 में एक इंडियन ओरिजिन है वेंकट रमन रामकृष्णन, उन्हें दिया गया Chemistry में। कैलाश सत्यार्थी को 2014 में दिया गया। इसके साथ साथ मलाला यूसुफज़ई को दिया गया था, जो सबसे यंगेस्ट Nobel prize लॉरेट्स है। सबसे यंगेस्ट अगर कोई है जिन्हें Nobel prize दिया गया वो है मलाला यूसुफज़ई। और 2019 में दिया गया था अर्थशास्त्र के लिए अभिजीत बैनर्जी को। इनके साथ कौन थे जो साथ, अगर आपको उनका नाम याद है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।
तो मैंने जो सवाल पूछा था आपसे, which organisation has maximum number of Nobel peace prize, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, मदर टेरेसा को दिया गया 1979 में। और एक सवाल है कि पेनिसिलिन की डिस्कवरी के लिए किसको Nobel prize दिया गया था Medicine में? तो ये तीन सवाल है, पेनिसिलिन किसको दिया गया था, मदर टेरेसा को किस साल दिया गया, और तीसरा कौन सी संस्था को सबसे ज़्यादा बार nobel peace prize दिया गया। तो ये थे सारे आपके Nobel prize के विजेता। देखिए किसी भी एग्जाम में सिर्फ डायरेक्ट नाम तो नहीं पूछे जाएंगे, तो आपको रिलेट करके इन चीज़ों को याद रखना पड़ेगा, जो भी स्टैटिक फैक्ट्स है किसी भी नोबेल लॉरेट्स के बारे में, उन सबको। So thank you very much for watching the video. Thank you.